हेलो फ्रेंड्स, हम बात करेंगे हिंदी के कुछ ऐसे शब्द की जो पढ़ने में तो एक ही हैं लेकिन उनके अर्थ अलग-अलग हैं। जैसे पहला है अवधि और अवधि। छोटी ई लगी है तो इसका अर्थ हो जाएगा समय सीमा और बड़ी ई लगी है तो इसका अर्थ हो जाएगा भाषा। अगला है अंश और अंश। छोटा सा लगा है तो इसका अर्थ होगा कंधा और बड़ा सा लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा भाग। अगला है केस और केस। बड़ा सा लगा है तो इसका अर्थ होगा सर का बाल और छोटा सा लगा है तो इसका अर्थ होगा डिब्बा। अगला है कुल और कूल। छोटा उ लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा वंश और बड़ा उ लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा तट। अगला है चिर और चीर। छोटी ई लगी है तो इसका अर्थ होगा लंबा समय और बड़ी ई लगी है तो इसका अर्थ हो जाएगा वस्त्र। अगला है छात्र और छात्र। छ से छाता वाला अगर छ है तो इसका अर्थ हो जाएगा विद्यार्थी और छ से क्षत्रिय वाला अगर छ है तो इसका अर्थ हो जाएगा क्षत्रिय धर्म। फ्रेंड, आप सोच सकते हैं कि ये शब्द पढ़ने में तो एक ही है लेकिन इनके अर्थ कितने अलग हैं। अगला है दिन और दीन। छोटी ई लगी है तो इसका अर्थ हो जाएगा दिवस और बड़ी ई लगी है तो इसका अर्थ हो जाएगा दरिद्र। अगला है द्वीप और द्वीप। बड़ी ई लगी है तो इसका हो जाएगा टापू और छोटी ई लगी है तो इसका अर्थ हो जाएगा हाथी। अगला है पास और पास। छोटा सा लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा निकट और बड़ा सा लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा बंधन जाल। अगला है सर और सर। छोटा सा लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा तालाब और बड़ा सा लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा तीर। अगला है सकल और सकल। छोटा सा लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा संपूर्ण और बड़ा सा लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा टुकड़ा। अगला है सूत और सूत। छोटा सा लगाएंगे तो इसका अर्थ हो जाएगा पुत्र और बड़ा सा लगाएंगे तो इसका अर्थ हो जाएगा धागा सारथी। अगला है स्वजन और स्वजन। छोटा सा लगा है तो इसका अर्थ हो जाएगा आत्मीय जन और बड़ा सा लगेगा तो इसका अर्थ हो जाएगा कुत्ता। अगला है सूर और सुर। बड़ा सा लगाएंगे तो इसका अर्थ हो जाएगा वीर और छोटा सा लगाएंगे तो इसका अर्थ हो जाएगा सूर्य। ऐसी ही वीडियो और बेस्ट करंट अफेयर की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन के बटन पर प्रेस जरूर कर दीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।